हेलो और वेलकम फ्रेंड आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल के इंतर मैं हूँ एनके और आज मैं आपके लिए लिक्या हूँ फैक्टर्स के वारे में कुछ नियो इंट्रेस्टिंग इंफॉर्मेशन जी हाँ टॉप ट्वन्टी सॉफ्वेर जो फैक्टर्स के द्वारा यूज केते हैं वो भी विद्प्रूफ तो चलिए फ्रेंड बिना किसी डिले के शुरू करते हैं नंबर वन एडव प्रीमर इडव प्रीमर इसका यूज वीडियो एडिटिंग के लिए करते हैं इसका यूज इंटरनेट चलाने के लिए करते हैं इस CPU के अंदर तो जो फैक्टर्स है वो इस मोडेम का यूज कर रहे हैं वरत्मान के अंदर ताकि वो अपने कम्प्यूटर में इंटरनेट चला सके इसे समान्य बासा में डॉंगल की नाम से भी जाने जाता है इसका यूज करते हैं जिस प्रकार अपने ओडियो होती है उसके अंदर साउंड देने के लिए या फिर साउंड को इफेक्ट को चेंज करने के लिए इस और फिर का यूज के जाता है इसका यूज करते हैं जिस प्रकार की आप देख सकते हूं इस पिक्चर में दिया हुआ है इस प्रकार की जानकर या कोई चाहिए तो आप CPU जैट शप्रेर को यूज कर सकते हैं नमबर 5 फिल्मोरा नेक्स्ट है फ्रेंड्स फिल्मोरा तो फिल्मोरा तो आपको पता ही होगा वीडियो एडिटिंग के लिए यूज़ करते हैं जिस प्रकार बहुत ही पॉपलर चैनल माई स्मार्ट स्पोर्ट के द्वारा बताया हुआ है जी श्री महांदर कुमार जी के द स्क्रीन शूट लेना है या फिर आपने उसके वीडियो के रिकॉर्दिंग घरनी है यह फिर फिर कोई गेमिंग पीक्स होता है उसके अंदर आपने कुछ वर्क कहना कि वह जो जो स्क्रिन को उता है उसे रिकॉर्डिंग करने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं ग नंबर 7 इसका यूज अपने जो वीडियो होती है उसे कट करने के लिए इसका यूज करते हैं और इस तिकर इसका आइकोन है जो आप इसे डिस्क्रिप्शन में दिया हुए लिंक से भी डाउन्लोड कर सकते हो इसके द्वारा चेक यहाता है कि अपने जो CPU के नदर जो हीटिंग होती है वो कम या कितनी हो रही है वर्तमार के नदर वो आप इस app से चेक कर सकते हो इसका यूज करते हैं कि आपका जो CPU है उसके इंदर जो graphic card है वो high quality एक graphic card अगर आप यूज़ करें जाते हो तो आप इस software का यूज़ कर सकते हो यह एक प्रण़र का graphics driver ही होता है इन्टेल HD Graphics नंबर 11 MKV Merge UI MKV Merge GUI यानि कि GUI की full फर्मति graphical user interface यानि कि जो दो graphics होते हैं उनको आपस में जोडने के लिए इस software का use किया जाता है ओके 12 MKV Tools M.I.X MKV Tool Next MKV Tool इसका use भी पिछे वाले software की तरह ही यूज़ करते हैं यह दो different software मार्केट में है Number 13 MSI After Burner Next MSI After Burner इसका use करते हैं जिससे कि आपने कोई CD या फिर DVD को create करना है या उसे burn करना है तब आप इस software का use कर सकते हो Number 14 Screen Recorder Screen Recorder जो factors है वो भी वर्तमान के अंदर इसी screen recorder का use कर रहे हैं अपने screen को record करने के लिए तो आप इसे download करके जुरूर try करें Number 15 Skype Video Calling Next है Skype तो क्या आज भी factors Skype से वीडियो कॉल लिंग करते हैं? Yes, क्योंकि यो लैप्टॉप्स का use करते हैं तो इसके लिए उनको Skype ही एक better situation है ताकि वो अचानी से वीडियो कॉल कर सके हैं Number 16 Spellship Pro Next है Supplyce Pro EX इसका यूज भी वीडियो एडिटिंग के लिए आप कर सकते हूँ जिस परकार की factors के द्वारा किया जाता है Description में तिये हुए लिंक से आप इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हूँ Number 17 Vigace Pro Next है friend Vigace Pro यह भी वीडियो एडिटिंग करने के लिए ही यूज जोता है आप देख सकते हूँ इसमें अलग अलग effects आप यूज कर सकते हो इसे पिक्चर में देर खाया है यह कपल खड़े हैं और आज पास फूलों का जो कलर है तो किस टाइप का है तो इस तरह की वीडियो एडिटिंग करने हो तो आप इस आप इस आपटर का यूज कर सकते हो जो कि डिस्करिप्शन में दिये हूए लिंक से आपको मिल जाएगा आप इसे जुरूर ट्राइगा करके देखिएगा Number 18 Video Subscribe Next है friends Video Subscribe तो आपको पता है होगा जातर यूट्यूबर्स के पास यह होता है Explain करने के लिए Whiteboard Animation के तरह आप इस पर कुछ भी Explain कर सकते हो वो भी Factors के तरह यूज किया जाता है आपने देखा होगा उनकी वीडियो के इंदर जातर इस तरह से Animation बने होते है Number 19 XILI Software Video Next है friends XILI Software Video Video Converter के लिए यूज करते है जिससे कि MP4 Video को 3GP में Convert करना या फिर जो Small Video होती है उसे बड़े लेवल पर लेके जाना For example, MP3 है उसे MP4 में Convert करने के लिए इसका यूज किया जाता है Okay Cutter आपको लेके जा रहा हूँ वहाँ पर जहाँ पर आप जाने के बात में आप कहोगे कि हाँ आपने बिल्कुल सही का यान कि ये वीडियो के इंतर जितने भी software बताएगे है वो बिल्कुल correct है और उनका यूज वो करते थे So friends आपने description में दियो वे proof लिंक पर जाना है जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने वीडियो ओपन होगी आप इसके इस वीडियो को प्ले करेंगे ये factors की वीडियो है तो इसमें जैसे कि आई मैं इस वीडियो को प्ले कर रहा हूँ next कर रहा हूँ है देखिए इस desktop दिखाई देरा आप इसके इंदर ध्यान से देखना इसके इंदर जितने भी software दियो है यूज किया जाता है factors के द्वारा ओके फ्रेंट्स तो कैसे लेगी आपको हमारी वीडियो comment box में comment जुरूर लिखें और ये दि आपको वीडियो अच्छी लगे हमारे यूट्यूब चैनल को subscribe जरूर करें ओके फ्रेंट्स थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो next मिलेंगे कुछ न्यों इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तक तक के लिए बाई बाई फ्रेंट